So now Adani total gas limited, अब देखिए यहाँ पर 1178 पर क्लोजिंग हुई है और यहाँ पर कोई बहुत अच्छी खासी आज हमें मूव देखने को नहीं मिले हैं और क्लोजिंग भी जो हुई है वो 1.88% हायर साइड हुई है, ग्रीन में क्लोजिंग हुई है, लेकिन आज पूरे दिन में वॉलेटिलिटी जो है वो काफ़ी लो देखने को मिली है। इसका रीज़न हम समझते हैं। और अब यहाँ पर ना कितना अब सही हो चुका है आरएसआई, ये एक बहुत ही मेन बात है जो कि हमें नोट करते रहनी चाहिए। और ग्रुप कंपनियों के क्या हाल है, उनके चार्ट क्या बोलते हैं, इंपॉर्टेंट है अडानी एंटरप्राइजेस क्या कह रहा है इस वक्त। अगर वो डाउन साइड पकड़ रहा है तो ये ग्रुप स्टॉक्स भी कहीं ना कहीं डाउन साइड की ओर जा सकते हैं। तो अभी अगर Adani total gas का आपने देखा 1.88% हायर साइड क्लोजिंग हुई है, लेकिन अडानी एंटरप्राइजेस 1.41% higher side closing, Adani green का 1.13% यहाँ पर डाउन साइड और अडानी पावर 1.93। लेकिन अगर आप नोट करेंगे ये बात तो आपको देखने को मिलेगा कि ये स्टॉक ना उस तरीके से नहीं गिर रहे हैं कि भैया 10% यहाँ पर जो है ना गिर गए, क्लोजिंग हो गई, अरे बाप रे यहाँ पर क्रैश हो गया है ये स्टॉक, और ये सब हमें देखने को इस वक्त नहीं मिल रहा है। तो अभी भी बाइंग चालू है, इसीलिए ये सब टिके हुए हैं। तो सबसे पहले ना हम अडानी एंटरप्राइजेस के चार्ट को देखते हैं, क्योंकि इसको ही सबको ये फॉलो करेगा, जो कि मैं बहुत पहले आपसे कह चुका हूं। और अडानी एंटर, सॉरी, अडानी एंटरप्राइजेस को जिस तरीके से हम कवर करते थे हर Adani total gas की वीडियो में, तो मैं आपको अडानी एंटरप्राइजेस पर कुछ इस तरीके से समझाता था। तो अभी मैंने सपोर्ट जब मैंने आपको बताया था, ये स्टॉक वहीं से घूमे हैं, अगर आप देखेंगे उसी सपोर्ट से वही रेंज है, सब कुछ वही है। तो अपना जो पहले का जो एक, एक नोट करने वाली बातें थी वो बिल्कुल सटीक बैठी, ठीक है ना। तो लगातार जो है वो हम सही रहे और रेजिस्टेंस जो लेवल है वो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए जब ये मैंने आपसे कहा था कि ये रेजिस्टेंस लेवल ना सपोर्ट लेवल हो जाएंगे जब ये स्टॉक है इन लेवल्स को क्रॉस कर दे, यानी कि 2710 से 2757 की जो रेंज है ये जब क्रॉस हो जाएगी तो यही सपोर्टिंग सॉरी रेजिस्टेंस रेंज जो है वो सपोर्ट में काम करेगी। क्या हो रहा है अडानी एंटरप्राइजेस में, ये देखिए कहां से सपोर्ट लिया है, 2757 वहीं से सपोर्ट है। तो अगर ये 2757 और 2710 ये लेवल, ये रेंज अगर ब्रीच कर गया और डाउन साइड कर, कर गया यहाँ पर अडानी एंटरप्राइजेस, तो कहीं ना कहीं आप ये समझिएगा कि हर ग्रुप कंपनी के ऊपर ना एक कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। तो इसको नोट करिएगा, अडानी एंटरप्राइजेस को खासा यहाँ पर ट्रैक करना स्टार्ट कर दीजिएगा। ये वो चाबी है जो आपको हर चीज़, हर एक चीज़ को इंडिकेट करते हुए दिखेगी। तो अभी थोड़ा सा ना यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप देखें तो सुप्रीम कोर्ट से है ना अभी पूरी बातें क्लियर नहीं हुई हैं, तो अभी ये कंसर्न जो है ना वो बना हुआ है ग्रुप के ऊपर, लेकिन कोई बहुत बड़ा कंसर्न नहीं रहा है क्योंकि यूएस ने यहाँ पर cleanchit दे दी है, ठीक है, सेबी भी अपनी बात रख रहा है। तो यहाँ पर आप ये समझिए कि हिंडनबर्ग की जो बात है उसको सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल खारिज कर दिया कि हम इनकी बात को तवज्जो नहीं देते हैं। सीधी सी बात है, हम बात को तवज्जो देंगे यानी कि सेबी की बात को तवज्जो देंगे, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूएस से यहाँ पर cleanchit मिल गई, हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट थी उसको भी उन्होंने खारिज कर दिया, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बात नोट करना। और सेबी का तो हमें पता ही है कि क्या कहेंगे, और एट द एंड यहाँ पर आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ पर जो है cleanchit कहीं ना कहीं दे देंगे, तो वो यहाँ पर समझ में आ रहा है क्योंकि बहुत सारी बातें जो है ना वो बहुत ही पुरानी उखड़ी हुई बातें हैं उनके अंदर, तो कहीं ना कहीं वो यहाँ पर आ सकता है। तो cleanchit कहीं ना कहीं यहाँ से भी मिलती हुई दिखाई दे सकती है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ मिल गई, मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर मिलती दिखाई दे सकती है, अभी भी कंसर्न ये लेकर चलिएगा। दूसरी बात, ग्रुप की अगर बात करें तो क्या और तेजी यहाँ पर देखने को मिलेगी? देखिए ये तो मिस्टीरियस बातें हैं, आप इसके ऊपर कोई तवज्जो मत दीजिए, ज़्यादा बेहतर यही होगा, क्योंकि एक तो वॉलेटाइल रहेंगे ये स्टॉक्स, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहेंगे। दूसरी बात, आप इसमें प्रिडिक्शन जो है ना कर सकते हैं, लेकिन एक सटीक अनुमान जो है ना वो नहीं लगा सकते, क्योंकि इतनी वॉलेटिलिटी है और उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। ये आप मान लीजिए, पता चला आपने आज खरीदा, कल आपको 20% का रिटर्न दे गया, जी हाँ 20% का रिटर्न दे गया, लेकिन पता चला कि यहाँ पर जो है 20% के बाद यहाँ पर 10% आपको करेक्शन देखने को मिल गया। तो वो यहाँ पर ना ये सब चलता रहेगा, और अगर ये नहीं चलेगा तो रिकवर कैसे होंगे, सिंपल सी बात है। तो अभी यहाँ पर इंडियन जनरल इलेक्शन 2024, यस सर, यहाँ पर जो है ना ये अभी बाकी है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ये बहुत बड़ा इंपैक्ट यहाँ पर डालेंगे इसके ऊपर। जब तक ये नहीं हो जाता है, जब तक सारी चीजें क्लियर नहीं हो जाती हैं, आप ध्यान रखिएगा कि आप कोई रिकवरी के बारे में ना सोचें, बहुत बड़ी रिकवरी के बारे में। ये, ये मतलब ये आपको पॉइंट नोट करना है। इलेक्शन से पहले ये स्टॉक फुल्ली रिकवर नहीं होंगे, ये आप ध्यान रखिएगा। सबसे ज्यादा Adani total gas गिरा हुआ है, सबसे ज्यादा Adani total gas गिरा हुआ है, तो इस पर नोट करिए बात। स्टॉक रिकवर होगा। कल की वीडियो में आपको बहुत अच्छा लगा होगा, मैंने टेस्ला का नाम लिया और टेस्ला से मैंने आपको बहुत सारे अंदेशा दिए कि अडानी ग्रुप बढ़ किस तरफ रहा है और इनका रवैया कैसा है, तो वो अपने को थोड़ा सा सोच कहीं ना कहीं बदलनी पड़ेगी, एक नए नज़रिए से अब हमें चीज़ें देखनी पड़ेंगी। अगर हम पुराना नज़रिया रखेंगे तो वो कहीं ना कहीं एक ना कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। तो अभी मार्केट कैप एक लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ सत्तर करोड़ का है और ये यहाँ पर ना थोड़ा सा आप थोड़ा सा कॉशियस होकर चलिएगा और कहीं ना कहीं वॉलेटिलिटी घटती हुई दिखाई दे रही ना, ये बहुत अच्छी बात है। वॉलेटिलिटी इतना नहीं होना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, बहुत सारे पैसे बर्बाद हो रहे हैं, बहुत सारे पैसे बन भी रहे हैं, दोनों ही एक साथ हो रहे हैं। तो ये यहाँ पर है। इसके साथ साथ यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर आप ए एस एम लिस्ट में भी हैं। लेकिन कल की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी जो अडानी गैस के ऊपर मैंने यहाँ पर जो है आपके सामने रखी। टेस्ला से जो कंपैरिजन था, भाई टेस्ला नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कंपनी बन जाएगी, मैं ये कह रहा हूँ कि रवैया देखिए एलन और अडानी, एलन और अडानी का जो रवैया है ना वो तेज गति से चलने वाला है और इनको तेज काम करना पसंद है। और जिस तरीके से अब यहाँ पर पिछहत्तर हजार जो इलेक्ट्रिक पॉइंट्स लगाए जाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हर साल आपको बारह साढ़े बारह हजार का यहाँ पर जो है आंकड़ा देखने को मिलेगा लगाते हुए इलेक्ट्रिक पॉइंट्स। तो ये यहाँ पर ना नोट करने वाली बात है और यहाँ से ग्रो करेगा बिजनेस। तो अभी और एक तो बात हाइड्रोजन, ये तो भैया नेक्स्ट तेल हो सकता है यहाँ पर वर्ल्ड के अंदर, hydrogen, green hydrogen, next oil. ये आप बात समझिए, अगर हम ऑयल से हटने की बात करें तो अगर हाइड्रोजन पर अगर हम जाते तो ये नेक्स्ट ऑयल है। इलेक्ट्रिक व्हीकल में थोड़ा सा लोग पीछे हट रहे हैं क्योंकि पता चल रहा है कि यहाँ पर ना थोड़ा सा कुछ कमियां हैं या वगैरह वगैरह, बट हाइड्रोजन व्हीकल बहुत ही जो पहले की व्हीकल थी सेम टू सेम अभी वैसी ही दिखाई दे रही है, वही सारे फीचर वही सब कुछ दिखाई दे रहा है। हाइड्रोजन कहीं ना कहीं एक नेक्स्ट बिग गेम चेंजर हो सकता है और रिलायंस भी इसमें आगे बढ़ रही है। सो दैट यहाँ पर ध्यान रखिए, जिस तरीके से टेस्ला ने एक्सपेंशन किया ना उसी तरह से ये कर रहे हैं। और टेस्ला का पी रेशियो काफ़ी हाई है जबकि वो इतना प्रॉफिट नहीं करती थी, तो वो चीज़ ना अडानी ग्रुप से मिल रहा है। दैट्स वाई आज मैं दूसरे दिन आपको ये बता रहा हूँ, अगर आपने कल नहीं सुन पाया ये बात तो। और पी रेशियो 225 है, तो बिग एक्सपेंशन अगर करने हैं ना तो अपने को ये देखने को मिल ही जाएगा। जब कंपनी के प्लान बड़े हो ना तो फिर ये देखने को मिलेगा। बस वेट करना है प्रॉफिटेबिलिटी का। प्रॉफिट, प्रॉफिट चाहिए भैया, प्रॉफिट चाहिए। 10 क्वार्टर हो गए हैं, 10 क्वार्टर से सब कुछ इनलाइन है। जैसे ये अंडर परफॉर्म से आउट परफॉर्म में कन्वर्ट होना स्टार्ट करेंगे ना, आपका वैल्यूएशन यहाँ पर बनने लगे और आप कहोगे कि हाँ यार 4000 तो अब तो लग रहा है 4000 ये शेयर चला जाएगा। तो ये सारी चीज़ें ना नोट कर लीजिए और इनके ऊपर स्टडी पॉइंट करना स्टार्ट कर दीजिए। रोज की वॉलेटिलिटी देखोगे तो तंग आ जाओगे भाई साहब, ये वॉलेटिलिटी तो रहेगी। और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि यहाँ पर Adani total gas के साथ साथ किस कंपनी में ध्यान दें, एमजीएल, एमजीएल पे भैया ये सेकंड आपका कॉम्पिटिटर है, सेकंड आपकी कॉम्पिटिटर है एमजीएल, एटीजीएल, ये एक दूसरे के कॉम्पिटिटर है। महाराष्ट्र में एमजीएल, गुजरात में Adani total gas limited, Gujarat gas, तो इन पर ध्यान होना चाहिए। इलेक्शन के टाइम खासा ध्यान रखिएगा दो कंपनी के ऊपर, Adani total gas और गुजरात गैस लिमिटेड, ये दो कंपनियां खासा ध्यान होना चाहिए इनके ऊपर। तो जब से टेस्ला को स्टडी करना स्टार्ट किया है ना, अडानी ग्रुप समझ में आने लगा। चलिए ठीक है, इसको आप देखिए और अभी क्या है एट एंड लास्ट, यहाँ पर आपका 996 बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, ये आपका रेजिस्टेंस लेवल था, अब ये सपोर्टिंग लेवल है। 1050 तक एक गैप छूटा है, अगर ये स्टॉक नीचे आया तो 1050 से घूमने की कोशिश करेगा, ये आप देखिएगा, इसको नोट कर लीजिए और देखिएगा अगर आता है तो क्या वहां से घूम रहा है, क्योंकि ये गैप फिल करेगा, गैप फिल करके अगर घूम गया ना, एक गिरावट चाहिए 10% की ताकि आरएसआई एकदम कूल ऑफ हो जाए। एक ही दिन में वो आरएसआई 70-65 के आसपास आ जाएगा 10% की गिरावट में। ये इसीलिए 10% की गिरावट इंपॉर्टेंट है। अब वो यहां पर आएगी या 1400 के लेवल पर, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है। 1400 लेवल तक का यहाँ पर जाना, ये चार्ट पर ओपन है अभी भी, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर कोई गिरावट आती है तो फिर कहीं ना कहीं एक वैल्यूएबल बाइंग हो सकती है, जो कि अब हायर साइड जो लोग खरीदने के तैयार हैं, अगर आपको इतनी गर-, बड़ी गिरावट अगर मिल जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, गिरावट तो आनी है, लेकिन वो कब आएगी, 1400 के लेवल पर आएगी या अभी यहाँ पर करेक्ट होकर ये स्टॉक चल जाएगा, तो ये यहाँ पर देखना है। बाकी ग्रुप कंपनियां रिकवर हुई हैं काफ़ी ज़्यादा, ये अभी भी पीछे है, ये नोट कर लीजिएगा बात। तो बहुत कुछ है यहाँ पर, लेकिन फिर भी एग्रेसिव होकर काम ना करें। अभी इलेक्शन है, अभी आपका यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट अभी और यहाँ पर जो है कुछ कहना है उनको, तो बहुत सारी बातें जो कि अभी भी आनी है। तो आप सोचते रहेंगे कि अभी तेजी हो, अभी तेजी होगी, और पता चला उसके चक्कर में यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी हुई और जब खबरें आना स्टार्ट हुई तब यहाँ पर तेजी आई। तो ये भी यहाँ पर पॉसिबल है सिनेरियो, तो इसको ध्यान रखिएगा। बहुत वॉलेटिलिटी इतनी ज़्यादा है कि समझना बहुत मुश्किल है हर चीज़ को, ये ध्यान रखिए। बस बाइंग लेवल अगर सही मिल गया ना तो सब कुछ चंगा है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।